हलो पपजी लवर्स कैसे हो आप स अप्ल ág declass in लोगों कीलिए बह実 ही उप्पी वुपी वाला है क्योंकि्छ के क्लासिक ऩ должен लेके मास्क से लेके बहुत ही ओपी वाला टाइटल तो गाइस प्लेज आप लोग वीडियो को लास तक देखेगा बिल्कूल भी स्कीप मत करिएगा तो उसके लिए आप लोगों को सिंपली यहापे मैप के अंदर जाना है और गाइस मैप में जाने के बाद यहापे लास्ट लास्ट में देखे रैंक एरिना करके आप लोगों को एक मैप दिख रहा होगा तो गाइस रैंक एरिना के अंदर जो हमारे एरिना में कैसे मैप है वही सेम टू सेम टीन मैप यहापे आए है जो के फॉस्ट है टीम देथ मैच उसके बाद है एसल्ट और लास्ट में है दॉ तो यहाँ पर भी इसको वैसे ही खेलना है और इसको आप लोग FPP करके भी खेल सकते हो, TPP, FPP दोनों आप्शन है, और गाइस यहाँ पर होगा क्या, कि आप लोग कोई भी एक मैप सिलक करके नहीं खेल पाओगे ठीक है, यहाँ पर जैसे ही आप लोग गेम स्टार्ट करोगे तो तीन में से कोई सा भी मैप आप लोगों का खेलने के लिए आ जाएगा, उसके बाद यहाँ पर राइट साइड में आप लोग रिवर्ड देखे, तो गाइस रिवर्ड के ओप्सन में आप लोग यहाँ पर देखे, हम लोग क्लासिक में कैसे ब्रॉंज टायर के अंदर ह सिल्वर में जाते हैं, हम लोग गोल से लेके ब्लेटेनम डायमन एस करान एस तक यहाँ जा सकते हैं, तो गाइस इसके अंदर भी वैसा ही होगा, यहाँ पर आप लोग मैश प्ले मतलब कि टोटल कितनी मैश प्ले करोगे वह भी दिखाएगे, आपनीक इस का विन रेषियो और इसके अंदर आपकी केडी कितनी है, वो सब कुछ आप लोगों को यहाँ पर दिखाएगे तो यहाँ पर देखे इसके अलग-अलग टायर भी यहाँ पर है Bronze के बाद देखे Bronze 4, उसके बाद देखे Silver, Silver के बाद यहाँ पर Gold टायर है gold tire के बाद यहाँपे platinum tire भी है platinum tire के बाद crown और crown के बाद देखे गाईज यहाँपे ash tire Yeah! last यहाँपे ash tire तक आप लोग यहाँपे पोहुँँच सकते हो और गाईज यहाँपे अलग-अलग tire में आने के बाद उसकी reward भी है जैसे के right side में देखे गोल टायर के अंदर आप लोग आओगे तो यहाँ पे आपको एक coupon मिल जाएगा classic का उसके बाद diamond टायर में आओगे तो एक mask मिल जाएगा और यहाँ पे last में season reward है guys तो season reward पे यहाँ पे एक title है तो रुखे मैं आपको इसका title का नाम भी पढ़के दिखाती हूँ तो guys यहाँ पे इस title का नाम है arena master तो अब आप लोगों को यह title मिलेगा कैसे तो जैसे के आप सबको पताई है कि जैसे ही हम लोग ace tier के अंदर आते है classic में तो ace star में आने के बाद top 500 player होते हैं वो conqueror के अंदर जाते हैं तो guys यहाँ पे ऐसा ही कुछ होने वाला है जैसे ही आप लोग यहाँ पे rank arena में ace के अंदर आ जाओगे उसके बाद खेलते खेलते जो top 1000 player होगे ठीक है इसके बाद 500 में conqueror जाते हैं वैसे यहाँ पे top 1000 जो player होगे वह यहाँ पे एरिना मास्टर का title ले पाएगे तो guys आप सब मुझे बताए कि कौन कौन इस title के लिए excited है और कौन कौन यहाँ तक पहुंचने भी वाला है ठीक है उसके बाद गाइस नीचे यहाँ पे एशिया ल लीजे तो रैंक एरिना देखे गाइस कितने बंदों ने यहाँ पे खेलना स्टार्ट भी कर दिया है यहाँ पर फॉस्ट वाला प्लेटिनम वन पर आके बैठ भी गया है आप लोग सोचिए अभी अभी तो जस्ट इवेंट आई है और बंदे यहाँ पे कितना प्लेटिनम में जाके आप लोग खेलोगे उससे फिर कुछ भी नहीं होने वाला ठीक है तो चले गाइस यहाँ पर पूरा रैंक एरिना मैंने आप लोगों के सामने एक्सप्लेंड कर दिया है तो कौन-कौन यहाँ पर किस तायर तक पहुंचने के लिए एकसाइडेड है और कौन-कौन सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ओल पर प्रेस कर देना और अगर आप लोग चाहो तो मुझे इंस्टाग्राम और फेस्बुक पेज़ पेज़ पर जाके फॉलो कर सकते हो उसका लिंक आप लोगों को निच्छ डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा थैंक यू फ